के दोस्तों जातें मेरे यूटूब चैनल आर्मान फार्मा वर्ड में मेरे फूल बढूर niewजु हैं मेरे चैनल को subscribe करें लाइक कर दें क्यों कि दोफेर् idag कि आपके support की बहुत जरूबरत है मेरे चैनल को subscribe स्क्राइब करें ताकि आपके पास सबसे पहले मेरी वीडियो पहुंचे तो दोस्तों इन बॉक्स में एक मैसेज पढ़ा था कि जब हमें आइवी कैट लगती है तो हमें ठंड क्यों लगती है और हमें खाने के लिए क्यों नहीं दिया जाता है मत्तХ खानाaire हमें खाना खनाने की सला क्यों नहीं देता आइवी कैट लगने के टाइम तो दोस्तों मैं इस हलता होता है कि जब हमें सबसृण फरम करते हैं डोक्त के जब हमें आइवी कैट लगा होता है तो धेयों क्यों भुता होता है जो हमारी बॉड़ी में लगा होता है जो हमारी बॉड़ी जो अंदर लेती है अपनी बॉड़ी में प्रिजेंट करती है तो वह हमारी भूग की या इनर्जी की रुकार्मेंट वह इंफ्यूजन ही पूरा कर देती है तो उसकी रुकार्मेंट वह पूरे कर देती है औ खाना नहीं खा सकते हैं लेकिन इसमें एक दिख्कत हो जाती है एक प्रावलम क्रेट हो जाती है तो दोस्तों दूसरा कोश्चन यह था कि हमें ठंड क्यों लगती है अचली होता ऐसा है कि हमारी बॉड़ी का जो में टेंपरेचर होता है 37 डिगरी सेल्सियस अब मेंचे हमारी बॉड़ी को सब्सक्राइब करते हैं कि अब ठंड हो गई है अब हमें कुछ पहिनना चाहिए अचा कभी-कभी अएसा होता है हमारी घंट रही होता है और यह थंड कौई पानि में रही है और ऑला है नशों में पुद्ध करता हमार यो हमारे हाट सी अ कुछ महसुत हूस होता है घंड के मौसम में hyvket या तो दॉक्टर चो वहारा हमारे घर्मारे मतलब आई-व कहते है 상 golpe जो पेशेंट उसे ठंड ना लगे एक तो इसका यह कारण हो गया और दूसरा कारण यह है कि हमारा जो बिलेड गर्म होता है और वो जब उसके पास में एक नई चीज होती तो वह आप्सोर्षण नहीं कर पाता है तो दोस्तों आपको समझ में आगया होगा कि हमें खाने के लिए इतना बड़ा इस्यू नहीं है वैसे में क्या क्योंकि जब बहुत ज्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम पोजिशन आ जाती है तभी हमें आईवी कैट लगती है वैसे हम नॉर्मल नॉर्मल मेडिसन से भी ठीक हो तो जाएट दिवात हमें खाना डाक्ट ग्षण नहुंए वना करता हैं इतना हमें जो हमें relevant चैसी हमें प्रॉट होता है और energy हमें क्या दे रही है है अदि जो फिलुट जेव इन मिल कॉंप्लेक्स होता है या ग्लों तरफ से मिलेगी तो जो जब दोनों एक साथ में जाएंगी हमारी बॉड़ी की अंतर तो हमारा दिल रुपकाने लगी तो इसमें यह जब वोमिटिंग आएगी तो हमारी हालत और ज्यादा खराब हो सकती है इसलिए डॉक्टर बना करता है इसलिए डॉक्टर जो है खाने के लिए सला नहीं देता है वो अपनी ओपिनियन से यही कह देता है कि खाना नहीं खाएंगे तो दोस्तों आपको मुझे उम्मीद है कि आपको यह वाद समझ में आ गई होगी तो दोस्तों घर में रहें सेव रहें सतर कर रहें क्योंकि इस समय कोरोना की दूसरी तीसरी लहर आने वाली है यह बहुत ज़्यादा खतरनाक है तो दोस्तों जहां भी निकले मास्क लगा के निकले घर से बाहर निकले और बहुत ज़्यादा महत्वूण कर रहे हूँ तभी घर से बाहर निकले क्योंकि दोस्तों हम तुम जिस कुरोना वायरस को हलके में ले रहे हैं हलके में लेने की चीज नहीं है हलके में लेने की चीज नहीं है यह बहुत ज़्यादा हानिकारत है हमारी बौडी के लिए पहुत ज़्यादा हार्म खुल रहे हैं इससे इस बार के आकड़े बहुत जादा हैं, इससे बहुत साधर लोग भी मर चुके हैं, तो दोस्तों घर में रहें, इस्टे होम, इस्टे सेव, तो मेरी वीडियो को अगर लाइक पसंद आई हो, तो लाइक करें, शेर करें, कमेंड करें, और सब्सक्राइब करना ना बूल तो थैंक्स पॉर बॉचिंग में, अस्सलाम उलेकुम, सब्स्रियाकाल, नमस्ते